तुम लोगों को जगाना मेरा काम है, क्योंकि क्योंकि मैं सुंदर सुर सजाने को साज बनाता हूँ, नौसिखिए परिंदों को बाज बनाता हूँ, चुपचाप सुनता हूँ शिकायतें सबकी, तब दुनिया बदलने की आवाज बनाता हूँ। समुंदर तो परखता है, समुंदर तो परखता है कश्तियों के हौसले, और मैं डूबी कश्तियों को बेटा जहाज बनाता हूँ, मैं डूबी कश्तियों को जहाज बनाता हूँ, मैं आपके लिए ही काम करता हूँ। नमस्कार प्यारे साथियों, कैसे आप सभी। Online Sarthi यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। मैं आपका मित्र संपत राज। कैसे होंगे आप? स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। प्यारे विद्यार्थियों, जैसे आपने पढ़ा था बिल्कुल ठीक पढ़ा है कि इतना बड़ा pashu paricharak का Syllabus कैसे कंप्लीट करें। मैं आपके कमेंट पढ़कर बड़ा हैरान हुआ हूँ। मैं इससे पिछला एक वीडियो डाला था, आपने कहा कि सामाजिक अध्ययन का इतना बड़ा Syllabus कैसे हो सकता है सर, हम कैसे कंप्लीट करें। बेटे पढ़ लो, मैं कहता हूं कि हर किसी को बाप की जागीरी रियासत में नहीं मिला करती है, पढ़ना पड़ेगा, मजाक की बात थोड़ी है। अब पढ़ने के लिए क्या करना पड़ेगा, Syllabus की रणनीति बनाओ। हो सके सामाजिक अध्ययन के क्वेश्चन ज़्यादा आ गए तो फिर तुम क्या कर लोगे, मुझे बताओ। उस दिन पूरा राजस्थान एक तरफा हो जाएगा। सामाजिक अध्ययन के क्वेश्चन नहीं आए तो कोई बात नहीं, पढ़ा हुआ नुकसान नहीं करेगा। Syllabus को अच्छी रणनीति से कैसे कंप्लीट करना है आज इस वीडियो के अंदर अपन कंप्लीटली देखेंगे। मैं कहता हूं कि गलती मत करना, ये वीडियो आप कंप्लीटली देखना, आपकी हो सके ज़िंदगी बदल जाए मेरे एक दो शब्दों के कारणों से। चलो आज इस वीडियो में अपन बात करते हैं कि pashu paricharak का इतना बड़ा Syllabus दे रखा है। सर कुछ बच्चे कमेंट कर रहे हैं कि इससे अच्छी मैं आरएस की तैयारी कर लूँ। भाई तू pashu paricharak बन जा पहले, आरएस की ऑटोमेटिकली हो जाएगी। पहले Syllabus को समझो, कवर कैसे करना है। आप जितना ले रहे हो उतना Syllabus है नहीं। ये टेंथ पास की भर्ती है, कितना पढ़ना है कितना छोड़ना है इसका आपको नॉलेज होना चाहिए। काफ़ी विद्यार्थियों के होती है कि सर मैं पढ़ाई करता हूँ, मन नहीं लगता है, पढ़ाई कैसे करूँ, कहाँ से शुरू करूँ। आज सारा का सारा इसमें कंप्लीट करेंगे कि एक pashu paricharak का Syllabus कैसे कंप्लीट किया जाए एक विशेष रणनीति के तहत, और इसी बार टारगेट को कैसे सेलेक्ट किया जाएगा, ठीक है ना। तो पहली चीज़ पहली चीज़ ये रखना है आपको सबसे पहले कि आपका टारगेट एक रखना है कि आपको ओनली फॉर pashu paricharak भर्ती पे ही फोकस करना है। ऐसे नहीं कि मैं pashu paricharak के साथ पटवार की भी देख लूँ, मैं ग्राम सेवक की भी देख लूँ, मैं राजस्थान पुलिस का फिजिकल साथ में कर लूँ। नहीं बेटा, जिंदगी में ये सबसे बड़ी गलती करो और ये नुकसान तुम्हें भुगतना होगा। मैं अभी भी कह देता हूँ, करना क्या है, पहले टारगेट एक करो। जब आपके कृपाण में बाण एक होगा, निशान एक होगा, मैं कहता हूं दुनिया की कोई भी ताकत उसे अचूक नहीं कर सकती है। वो निशाना सीधा सदेगा, क्योंकि आपका टारगेट एक है कि मेरे पास बाण है एक और निशान है एक। एक बाण दो निशान रहे तो भी आप चूक जाओगे।
मैं और दो बाण एक निशान रहा तो भी चूक जाओगे, कहेंगे कभी तो एक और पड़ा है। मेरा कहने का मतलब यह है कि pashu paricharak bharti को ज़िंदगी बना दो और पूरा दांव पेच लगा दो, और जब ज़िंदगी दांव पर लगी होती है तो रफ्तार दुगुनी तिगुनी हो जाती है। चलो आओ करते हैं इस वीडियो में रफ्तार को तेज। कैसे करते हैं देखो, इससे पहले टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिएगा, सारा का सारा मैटर आपको इस पर मिल रहा है। जितने भी पशुपालन भाग ब है कंप्लीट मैंने करवा रखा है, चल रहा है, कंप्लीट वीडियो आ रहे हैं इस पर, राजस्थान जीके के नोट्स मिल रहा है आपको। इसके बाद Online Sarthi परिवार है, ये आप ही का परिवार है, इसको ज्वाइन कीजिएगा। समय के साथ पढ़ाई के साथ मैं आपको मोटिवेट करता हूँ और मैं अच्छा शिक्षक उसी को मानता हूँ, मैं अच्छा शिक्षक और अच्छा पिता उसी को मानता हूँ जो अपने बच्चों को समय समय पर गाइड करता रहे, मैं उसी को सही मानता हूँ। पढ़ाने में तो क्या हर कोई पढ़ाता है, पढ़ेंगे आप नौकरी आपकी लगेगी क्या? मैं आपके घर आके पढ़ा सकता हूँ क्या आपको? आपका हाथ पकड़ के मैं बैठूंगा क्या कि ऐसे लिखो ऐसे पढ़ो? नहीं, सब व्यक्ति के अंदर आईक्यू लेवल बराबर होता है, उसको सही मार्ग और सही दिशा प्रदान करने वाला अगर कोई आपको सारथी मिल जाए तो पांच पांडव मिलकर पूरा महाभारत जीत सकते हैं, क्योंकि उसका सारथी अच्छा था। आपको गाइडेंस करने वाला कोई ढंग का मिल जाए, मैं कहता हूं कि डंके की चोट पर आप सेलेक्ट हो जाएंगे। मैं इसी बात की चर्चा करूंगा आज। हम बात करते हैं कि सर इतना बड़ा Syllabus कैसे कंप्लीट करें, इससे पहले तुम दैनिक दिनचर्या में सुधार करो। तुम कर क्या रहे हो पहले ये देखो, क्या तुम्हारे पूरे दैनिक दिनचर्या के अंदर, पूरे दिन के Syllabus के अंदर, मैं स्टडी की बात नहीं कर रहा हूं, तुम्हारे पूरे दिन के Syllabus में कहीं सेल्फ स्टडी नाम का कोई शब्द आता है क्या? और अगर नहीं आता है तो मैं कहता हूं यकीन मानिए अभी तक आपने कोई पढ़ाई शुरू नहीं की है। खुद के साथ तो धोखा कर रहे हो, माँ बापों के साथ धोखा कर रहे हो और हम लोगों के साथ भी कर रहे हो। इससे अच्छा है सबसे पहले सेल्फ स्टडी, चाहे मैं पढ़ाऊँ ऑनलाइन आकर, चाहे आप ऑफलाइन कोचिंग कर रहे हो या फिर कहीं से भी हो, आप सेल्फ स्टडी बहुत ज़रूरी है। सेल्फ स्टडी की बात करें, daily self study time fix करो, फिक्स होना चाहिए। ऐसा नहीं कि मैंने आज एक घंटा पढ़ लिया, मन लगा दो घंटा पढ़ लिया, नहीं मन लगा तो आज नहीं पढ़ा, मेरा मूड नहीं है। क्या मूड नहीं है भाई तुम्हारा? माँ बाप इतने दौरे या इतने माँ बाप इतने कठिन परिश्रम से पैसे कमाकर तुम्हारी फीसें भरते हैं, तुम लोगों को गांव से शहर तक भेजते हैं, उन माँ बापों की आंखों में देखना कभी। आप किसान परिवार से बहुत ज़्यादा आते हो, गाँव से आते हो, मुझे पता है, मैं दर्द जानता हूँ गाँव वालों का। एक बाप जब खेती करने सुबह सुबह गांव में जाता है तो माँ से एक ही बात कहता है कि अब चिंता मत कर, अब तो वैकेंसी आई है, एक साल की और बात है। पर तुम्हें पता है कि अपने माता पिताओं के सपने पर खरे नहीं उतरेंगे। क्यों नहीं उतरेंगे? क्योंकि आपका टाइम टेबल नहीं बना हुआ है, आपको खुद को पता नहीं है कि ज़िंदगी में कर क्या रहे हो। अरे मेरे प्यारे भाई, मेरे प्यारा दोस्त, मेरा छोटा भाई, समझो इस बात को।
सेल्फ स्टडी जब तक नहीं करोगे, ऑनलाइन पढ़ लो चाहे ऑफलाइन पढ़ लो, मैं कहता हूँ सब बेकार है। अगर पढ़ा हुआ चीज़ आप वापस उसको सेल्फ स्टडी में नहीं कन्वर्ट करेंगे तो कोई मतलब नहीं। एक फिक्स टाइम होना चाहिए कि मैं कम से कम दिन का एक घंटा, दो घंटा, तीन घंटा सेल्फ स्टडी करूंगा। और सेल्फ स्टडी के अंदर टाइमिंग मैनेजमेंट होना बहुत ज़रूरी है कि मैं इतना टाइम करूंगा, मिस करूंगा। ज़्यादा करो तो तुम्हारी मर्जी, पर उससे कम मत करना। तो सबसे पहला पॉइंट क्या करना है आपको, daily self study time fix करो। इस उम्र के अंदर बेटा आपके अंदर मसानिया भूत होता है। <clears throat> ऐसा नहीं कि सर ने आज मोटिवेट किया और किताबों को फाड़ के फेंक दूंगा, आज आज ही आज पढ़ लूँगा, पूरा Syllabus कर दूंगा। आज दस घंटे पढ़ लिए, कल तुम दो घंटे नहीं पढ़ पाओगे। अपना आपके अंदर धैर्यवान बनो, छोटे छोटे टास्क लो। पहले स्टार्टिंग में आप एक दो घंटे सेल्फ स्टडी शुरू करो। ऐसे करो ही मत कि मैं आज से आठ घंटे सेल्फ स्टडी करूंगा, फिर आप वो फॉलो ही नहीं कर पाते हो, क्योंकि वो दूसरे के नियम होते हैं। खुद के शरीर पे जो चीज़ें लागू होती है वही करो। स्टार्टिंग में आप कम समय का सेल्फ स्टडी टाइम निकालो, चाहे एक घंटा निकालो, दो घंटा निकालो, कुछ टाइम की आदत ही नहीं है तो तीस पैंतालीस मिनट तो निकालो ही निकालो, ठीक है ना। उसके बाद सेट डेली वीकली टारगेट, यानी कि जब तक दिमाग के अंदर टारगेट सेट नहीं होगा, हर हर एक सप्ताह का आपके माइंड में टारगेट होना चाहिए। मैं टॉपिक से हटके कुछ आपको एग्जाम्पल दूं, समझने की कोशिश करना आप। ये वर्तमान के अंदर खेल की दृष्टि से देखें तो क्रिकेट को अपन मद्देनजर रखें। आईपीएल देखा आपने, एक टीम 230, 240, 250 तक का टारगेट कर लेती है, पर वो दूसरी टीम वापस बना लेती है। इम्पॉसिबल काम होता है, अनपॉसिबल काम होता है, वो पॉसिबल कर लेती है, क्योंकि जब तक वो खेलता है तब तक उसके माइंड में एक टारगेट होता है कि मुझे पर आवर दस रन चाहिए, मुझे पर आवर पंद्रह रन चाहिए। वो उस टारगेट को लेके चलता है तो वो उस टारगेट को अचीव भी कर लेता है। समझो इस बात को। गिनती के दिन लिखो सामने दीवार पर कि इतने दिन हैं और इतने दिन में मुझे ये टारगेट करना है, प्रत्येक हफ्ते मुझे ये करना है। मैं कहता हूं कि आग लग जाएगी अंदर, मजाल पड़ी जो आपसे पढ़ाई नहीं हो, पर ज़िंदगी में कुछ करना तो खरी। टारगेट लो कि मुझे इस हफ्ते के अंदर मैथ के अंदर ये टॉपिक कंप्लीट करना है, राजस्थान जीके में ये पढ़ना है, बी भाग का ये पढ़ना है, मुझे इतने एमसीक्यू करने हैं, ये चीज़ें करनी है। हर हफ्ते का एक टारगेट लो। सप्ते का टारगेट कंप्लीट हुआ, पंद्रह दिन का लो, पंद्रह दिन का कंप्लीट हुआ, एक महीने का लो। ऐसे आप टारगेट रखो। जब तक आपका गोल बड़ा नहीं होगा ना, तब तक बेटा दुनिया में कुछ नहीं कर सकते हो, ध्यान रख लेना। तो पहली चीज टारगेट लो और वीकली टारगेट लेना शुरू करो। मंथली तो छोड़ो, पहले हर सप्ते का टारगेट लो।
ज़्यादातर विद्यार्थियों के माइंड में आता है कल करेंगे। बेटा ज़िंदगी में कल कभी आता ही नहीं है। मैं कह दूं मैं कल क्लास डालूंगा, पॉसिबल नहीं है। कल और कल आएगा, और जिस दिन एग्जामिनर एक दिन भी कम नहीं करेगा, मौत और एग्जामिनर दोनों बराबर होते हैं, एक मिनट का टाइम नहीं देते हैं। आप वहाँ पे लेट जाना सेंटर पे, अगर वो दो मिनट आपको लेट एलिव कर दे तो फिर बताना आप समय की वैल्यू क्या होती है। समय की वैल्यू सीखो। समय की वैल्यू उस पैसेंजर को पूछो जो ट्रेन पर, रेलवे के प्लेटफॉर्म पर खड़ा था और दो सेकंड पहले ट्रेन निकल गई, उसको पूछो टाइम का वैल्यू क्या होता है। कल का जो माइंड में फॉर्मूला है उसको हटाओ। कल का नहीं, मैं आज का करूंगा और आज का नहीं अभी से करूंगा। मैं जो चीज़ें बता रहा हूं उसको नोट कर लेना एक नोटबुक के अंदर। मैं ऐसे हर किसी का समय ख़राब नहीं करता हूँ मेरे प्यारे भाई बहनों। इस बड़े भाई की आज एक बात मान लेना, चाहे गुरु मानते हो तो गुरु मान के बात मान लेना, मैं आपकी ज़िंदगी बदल दूंगा अगर मैं कुछ चीज़ों को कहूँ, अगर आप उसको फॉलो कर दो, तुम्हारी ज़िंदगी में कोई सही गाइडेंस करने वाला मिल जाए तो मैं कहता हूँ कि तुम आग लगा के रख दोगे इस दुनिया में। दुनिया बहुत बड़ी है और तुम उसके अंदर मैं क्या कह रहा हूँ विकराल रूप ले सकते हो। तुम्हें सही से कोई गाइड करने वाला मिले तो ले। तीसरी बात, कल के भरोसे कोई काम नहीं छोड़ेंगे, केवल Syllabus के हिसाब से ही पढ़े। पढ़ाई करने से पहले आप जब तक रोड मैप तैयार नहीं करेंगे तो आपको क्या पता। कभी भी आप जाते हो बस स्टैंड पे मुंह उठा के गए और बस में जाके बैठ गए क्या, कंडक्टर बोलेगा कहाँ जाना है कि ऐसे बोल देना जा तुम्हारी मर्जी है वहाँ छोड़ देना। पहले पूरी प्लानिंग करते हो, मैं अपने साथ में बैग लेके जाऊंगा, इसमें कितनी ड्रेस होगी, मुझे और साथ में किस चीज़ की आवश्यकता होगी, मुझे कोई मेडिसिन चाहिए तो साथ में मेडिसिन डालूंगा, मैं कितने दिन के लिए जा रहा हूँ, मुझे कितनी ड्रेसों की आवश्यकता है, सब उसको कैरी करके फिर अपन चलेंगे और एक निश्चित स्थान पर जाकर आएंगे तो अपना टारगेट कंप्लीट हो जाएगा। ऐसे मुंह उठा के नहीं चलते बेटा। पहले उस भर्ती का Syllabus निकालो, Syllabus को एकदम Syllabus की रूपरेखा लो और Syllabus के अकॉर्डिंग पढ़ो। जो Syllabus कंप्लीट पढ़ लिया है उस Syllabus को हमेशा कि भाई मैंने ये टॉपिक कंप्लीट कर लिया इस प्रकार से कि मैंने ये टॉपिक कंप्लीट कर लिया है मान लीजिए, तो उस टॉपिक के ऊपर ऐसे एरो करो और उसको हाइलाइटर से किसी से भी ऐसे डार्क कर दो ताकि तुम्हें पता चल जाए कि आपने ये टॉपिक कंप्लीट कर लिया है। और जब जब अभी तो एकदम वाइट दिखेगा आपका Syllabus, और जैसे ऐसे कलर होने लगेगा एक समय आएगा कि वाइट चिन्ह आपके Syllabus में कम और येलो बहुत ज़्यादा दिखेंगे। समझ लेना कि आप ज़िंदगी के बिल्कुल सिलेक्शन की सीमा के पास आ चुके हो, पर ऐसा करना पड़ेगा। आई बात समझ में?
टॉपिक वाइज प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन कीजिए, पिछले साल के जो भी Syllabus के अकॉर्डिंग उठाना है, पिछले साल के प्रीवियस ईयर के जो भी पेपर होते हैं उनके एमसीक्यू कीजिए, क्वेश्चन कीजिए, आपको पता लग जाएगा कि कौन सा टॉपिक कहाँ से पढ़ना है। और हाल ही में लेटेस्ट के पढ़िए। काफ़ी विद्यार्थियों की आदत होती है कि मैं तो छोड़ूंगा नहीं, आज तक एग्जाम आया वो पूछूंगा, उन्नीस सौ अंठानवे का पूछूंगा, निन्यानवे का याद करूंगा। समय के साथ बदलाव है। वर्तमान पेटेंट के प्रश्न देखो, वर्तमान में किस प्रकार से पूछा जाता है, अधीनस्थ बोर्ड की क्या सोच है, आरपीएससी की सोच क्या है, यूपीएससी की सोच क्या है, <coughs> उसको टारगेट लेके फिर आप Syllabus करो, मजा आएगा। मैं कह रहा हूँ पढ़ने में मजा आएगा, ठीक है ना। अब बात करते हैं अपन, सर राजस्थान जीके इतना आता है, राजस्थान जीके कैसे कंप्लीट करें? मैं कहता हूं कि आप चाहते हो तो राजस्थान जीके में से कंप्लीट पूरे में से पूरे नंबर ला सकते हो और एग्जाम्पल दे सकता हूं मेरा ऑफलाइन बेच के। ऐसे विद्यार्थी थे जिन्होंने राजस्थान में एक सिंगल क्वेश्चन गलत नहीं होने दिया। <coughs> समय के साथ पढ़ना सीखो, समय के साथ किस प्रकार से पढ़ा जाता है। राजस्थान जीके में अपन बात करें तो क्लास नोट्स के साथ साथ, यानी कि क्लास पढ़ने के बाद प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन आप साथ में जरूर करिएगा। और इसके बाद अपन बात करें कौन से टॉपिक में से हाल ही के एग्जाम में प्रश्न पूछे जा रहे हैं, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। मान लीजिए कोई प्राचीन <clears throat> राजस्थान में से सवाल पहले नहीं आ रहे थे, अभी वर्तमान के जितने भी एग्जाम हो रहे हैं जिसमें शिलालेख, प्राचीन सिक्के, प्राचीन रियासतों के बारे में बहुत से ऐसे क्वेश्चन आ रहे हैं। तो अभी वर्तमान के अनुसार कौन से अंदर किस में से टॉपिक में से ज़्यादा क्वेश्चन आ रहे हैं उसको मद्देनजर रखना चाहिए आप लोगों को। और रिवीजन डेली 45 मिनट, जो भी चीज़ें पढ़ी हैं उसका डेली का डेली 45 मिनट का आपका रिवीजन होना चाहिए, तब जाके ही आपके राजस्थान जीके कंप्लीट होने वाला है। <clears throat> PART-B की मैं बात करूं, PART-B का Syllabus कैसे कंप्लीट करना है। <clears throat> PART-B की अपन बात करें तो जैसे कुछ महत्वपूर्ण टॉपिक हैं, जैसे नस्लें हैं, पशु गणना है, पशुओं के रोग हैं, डेयरी, बीमा, संतुलित पशु आहार, कृत्रिम गर्भाधान है, बधियाकरण वाला है, पशुधन प्रसार वाला है, ऐसे कुछ महत्वपूर्ण टॉपिक हैं। उन टॉपिक को विशेष रूप से पढ़ना चाहिए जिसमें से एक क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आएगा। और जब भी मैं क्लास लेता हूं मैं पहले बताता हूं कि इसमें से हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन आने वाला है, वो तो आपको पढ़नी पढ़नी है, ठीक है ना। उसके बाद क्या करना है, उसके बाद इसके भी क्लास प्लस एमसीक्यू करने हैं। सर एमसीक्यू हम कहाँ से लेकर आए? इसके एमसीक्यू या तो आप मार्केट से कोई भी ऑफलाइन जो बुक आती है वहाँ से कर सकते हो, और या फिर मैं Syllabus कंप्लीट होने के बाद करवाता हूँ। आप कोई भी क्लास, कोई भी बुक लाए और एमसीक्यू करें अपने जो पढ़ा रखे हैं उसमें से, अगर नहीं होते हैं तो टोटल ही अपना Syllabus कंप्लीट होने के बाद आप करें, एक एक क्वेश्चन आपसे हो जाएगा। क्योंकि काफ़ी टॉपिक होते हैं को रिलेटेड होते हैं एक दूसरे से, जो इसमें नहीं अगले में पढ़ाया जाता है, इसमें नहीं अगले में पढ़ाया जाता है, इस प्रकार से ध्यान रखें।
बेसिक पता जरूर करें। <coughs> कोई भी टॉपिक पढ़ते हैं तो पहला उसका बेसिक बैकग्राउंड जाने। बेसिक जानकारी जब तक आपको पता नहीं होगी तब तक कोई मतलब नहीं है उस टॉपिक पढ़ने का। तो कम, कम से कम आपको बेसिक जानकारी एकदम होनी चाहिए, ठीक है ना। इस प्रकार से अगर आप पूरी रणनीति के साथ अगर आप तैयारी करते हो, <coughs> बहुत ही कम समय के अंदर आपका Syllabus कंप्लीट हो जाएगा। मैथमेटिक्स के अंदर क्या करना है, मैथमेटिक्स के अंदर एक टॉपिक्स प्लस उसके 20 प्रैक्टिस क्वेश्चन लेने हैं। एक टॉपिक के साथ आपको कितने प्रैक्टिस सेट लेने हैं और डेली के 20 एमसीक्यू करने हैं। कोई भी टॉपिक ले लिया, जैसे आपने एवरेज ले लिया, यानी कि आपने मान लीजिए औसत का लिया, तो उसके प्रैक्टिस सेट कीजिएगा कि मैं डेली के उसके 20 क्वेश्चन करूंगा, 100% आपकी मैथ स्ट्रांग हो जाएगी, ठीक है ना, 100% मैथ स्ट्रांग हो जाएगी। इसके अलावा जैसे भी अपनी मैथमेटिक्स वाली जो क्लास होगी वो क्लास आप अटेंड कीजिएगा तो तुरंत ही आपको समझ में आ जाएगा। छोटे छोटे टारगेट लेकर उसको कंप्लीट करना सीखे, एकदम नहीं होता भाई, ठीक है ना। साइंस की बात करें तो एकदम शॉर्ट नोट्स बनाए, साइंस के बिल्कुल छोटे नोट्स बनाए। हालांकि अपने सर बहुत बढ़िया पढ़ाते हैं, साइंस इतनी शानदार पढ़ाते हैं, मैं अब आपको क्या बताऊं, आप खुद ने देखी होगी क्लास। सर के पास टाइम नहीं था, फिर भी हमने अरेंज किया था। वर्तमान में सर पोस्टेड है अपने मथुरादास माथुर हॉस्पिटल जोधपुर के अंदर, फिर भी आप लोगों को निःशुल्क सेवा देने के लिए जब मैंने उनको बताया कि सर मैं हम लोगों के लिए ये चीज़ करें, तो उन्होंने कहा मैं पढ़ाऊँगा साइंस। और यकीन मानिए इतनी अच्छी लेवल की साइंस आपको दे रहे हैं, मैं वादा करता हूं कि एक सवाल बाहर नहीं जाने दूंगा साइंस का। साइंस के शॉर्ट नोट्स के साथ साथ आपको कम से कम उस टॉपिक के 100 एमसीक्यू या फिर उस सब्जेक्ट के 100 एमसीक्यू हैं वो आप डेली के डेली प्रैक्टिस कीजिएगा। मैं कहता हूं कि एक दिन इतना कॉन्फिडेंस आएगा कि सर मेरा Syllabus कंप्लीट है, आप अधीनस्थ बोर्ड को बोलो आज मेरा एग्जाम ले, आज मेरा एग्जाम ले, ये वाली हालत होनी चाहिए। करंट अफेयर्स के लिए क्या करें, टॉपिक को समझ समझ कर पढ़े। <clears throat> कोई भी टॉपिक है उसको रटना छोड़े। करंट अफेयर्स का मुद्दा ऐसा है कि उसको समझे, उसको जोड़ के समझे कि ये घटना क्यों हुई थी, इसके पीछे कोई कारण है क्या, क्या ये वर्तमान में ही घटित हुई या ये आज से पहले भी कई बार हो चुकी है, अभी वापस उजागर हुई है। पूरा का पूरा टॉपिक पढ़े और इसके डेली एमसीक्यू नहीं करे, इसके प्रत्येक महीने के एक साथ में कर ले। ऐसे नहीं कि डेली के डेली में एमसीक्यू निकालो इसके, नहीं, एक महीने के साथ फिर छः महीने के एक साथ निकाल लो, साल भर के एक साथ निकाल लो, ऐसे क्या करो। आ रही है ना बात समझ में? टाइम मैनेज टाइम मैनेजमेंट करना बहुत ज़रूरी है। <clears throat> जब तक टाइम मैनेजमेंट नहीं होगा बेटा देख लेना ज़िंदगी में कुछ नहीं कर सकते हो। टाइम मैनेजमेंट बहुत ज़रूरी है। टाइम मैनेजमेंट हमेशा रखो कि मेरा ये टाइम है, इस टाइम में मुझे पढ़ना है, इस टाइम में मुझे ऑनलाइन देखनी है, इस टाइम में मुझे स्टडी करनी है, इस टाइम में मुझे सेल्फ स्टडी करनी है, इस टाइम मुझे परिवार वालों को टाइम देना, जो भी है टाइम मैनेजमेंट। ज़्यादा से ज़्यादा टाइम है वो आप स्टडी में निकालो। किस में निकालो बेटा? स्टडी में निकालो। ज़्यादा से ज़्यादा टाइम आप स्टडी में निकालने की कोशिश करो। उसके बाद <clears throat> <clears throat> उसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट बात, अभी तक जितनी बातें बोली उस सब का सार है कि छः मंथ गायब हो जाओ और पूरे जीवन भर चमकोगे। मैं अभी भी कह देता हूँ, छः महीने गायब हो जाओ तुम, छः महीने गायब हो जाओ, पूरे ज़िंदगी भर चमकोगे। छः महीने जब तक ज़िंदगी में नौकरी को प्राथमिकता नहीं दोगे कुछ भी नहीं होने वाला है। कहीं पे भी जा रहे हो कि भाई आज मुझे कहीं शादी में जाना है, नौकरी है कि नहीं है, फिर क्यों जाना है? जहाँ पे इज्जत ही नहीं है वहाँ जाने से क्या मतलब है। पहले ज़िंदगी में नौकरी, कहीं पे भी नौकरी, कहीं पे भी आपको सेलिब्रेट सेलिब्रेशन में जाना है, कहीं पे भी आपको फंक्शन में जाना है, आपके पास नौकरी है कि नहीं है तो मुझे नहीं जाना है, बात खत्म। ज़िंदगी में प्राइवेट नौकरी को दो। मैं कहता हूँ कि एक दिन नौकरी तुम्हारे दरवाजे आकर खटखटाएगी, मुझे ज्वाइन कर, एक साथ नहीं एक साथ दस दस आएगी, पर यह करने की काबिलियत होनी चाहिए। पूरा मन लगा के पढ़ो, माँ बाप के सपने पूरे करने के लिए ज़िंदगी खौंप दो, ज़िंदगी झोंप दो, कुछ भी करना पड़े कर दो, सारी हदों को पार कर दो, मेहनत की सारी हदों को पार कर दो, जैसे तैसे भी करके बस नौकरी लेनी है और जाकर पिताजी के पैरों में ले बापू आज मैंने तेरा सपना पूरा किया और गर्व से तेरा नाम ऊंचा कर दिया, पूरे गांव के अंदर ऐसे चलो बिल्कुल छाती चौड़ी करके। और कौन-कौन विद्यार्थी है जो मुझे से आज ये वादा करता है कि सर मैं आपके बताए अकॉर्डिंग Syllabus कंप्लीट करूंगा, मैं आपके बताए अनुसार फॉलो करूंगा, और मैं आज ये आपको कमेंट करके ये वादा करता हूं कि जिस दिन pashu paricharak का सिलेक्शन होगा उस दिन वापस कमेंट करके बताऊंगा कि सर मैंने ऐसे फॉलो किया था और आपकी वजह या आपके जैसे गाइड किया उसके अनुसार चला और मेरी सीट निकली। मेरा तो क्या है बेटा, मेरा तो ये काम है, तुम लोगों को जगाना मेरा काम है, क्योंकि क्योंकि मैं सुंदर सुर सजाने को साज बनाता हूँ, नौसिखिए परिंदों को बाज बनाता हूँ, चुपचाप सुनता हूँ शिकायतें सबकी, तब दुनिया बदलने की आवाज़ बनाता हूँ। समुंदर तो परखता है, समुंदर तो परखता है कश्तियों के हौसले, और मैं डूबी कश्तियों को बेटा जहाज बनाता हूँ, मैं डूबी कश्तियों को जहाज बनाता हूँ, मैं आपके लिए ही काम करता हूँ। जिस दिन तुम सेलेक्ट हो गए उस दिन मेरी जितनी भी आज तक की मेहनत है वो सारी काम हो जाएगी। शुभकामनाएं आप सबको।